इस कार्यक्रम में हम अब चर्चा करेंगे पवन छाबड़ा जी से। पवन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है India News Haryana पर।
Thank you very much. नमस्कार सभी दर्शकों को, आए हुए गणमान्य व्यक्तियों को और इंडिया न्यूज़ के सभी दर्शकों को मेरा हार्दिक नमस्कार।
जब हम रामचरितमानस के बालकांड को पढ़ते हैं तो उसमें सरयू के किनारे जब अयोध्या बसी थी तो अयोध्या के अलग-अलग पहलुओं को बहुत ही खूबसूरती से दर्शाया गया है। अयोध्या की लंबाई, अयोध्या की चौड़ाई, अयोध्या कैसे साफ सुथरी थी, सड़कों पर फूल बिछते थे, घर कैसे होते थे, कैसी सुविधाएं होती थी, ये सारी चीज़ें बालकांड में समाहित हैं। और आज जब हम बात करते हैं रामराज की, तो निश्चित तौर पर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात होना लाजमी है कि आज इस समय पर लोग किस तरह से रहते हैं, और उसमें आप जैसे जो लोग हैं जो एक नए प्रोजेक्ट्स के साथ एंट्री कर रहे हैं, कोहिनूर सिटी आपका प्रोजेक्ट है, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई क्योंकि आपका पायलट प्रोजेक्ट है ये, और बहुत सारी संभावनाएं देखते हैं लोग जब एक नया प्रोजेक्ट उनकी सिटी में आता है।
जी धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
तो सबसे पहले तो मैं पवन जी आपसे यही जानना चाहूंगी कि Kurukshetra को ही आपने क्यों चुना उसके लिए?
देखिए, धार्मिक नगरी है Kurukshetra.
हम्म।
सबसे पहले जैसे सरकार ने अभी अयोध्या को प्रमोट किया जिस पे आप बैठे हैं आज, उसके बाद मथुरा वृंदावन, अब Kurukshetra की बारी है। Kurukshetra श्री कृष्ण जी के साथ तो वैसे ही जुड़ा हुआ है, तो पहले राम जी अब कृष्ण जी। दूसरा, पिछले दस सालों में मुझे लगता है जितने Kurukshetra में विकास कार्य हुए हैं, मेरे को लगता है किसी सरकार ने भी इतने कार्य नहीं किए जितने इस सरकार ने पिछले दस सालों में किया। तो उसको लेके हमें लगता है कि इस सिटी के अंदर बहुत पोटेंशियल है, तो हमने तभी इस सिटी को चुना।
निश्चित तौर पर संभावनाएं किसी भी सृजन को जन्म देती हैं और तभी शायद इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर और इस तरह की सोच के साथ लोग यहाँ पर भी अब इन्वेस्ट करना शुरू कर गए हैं। Kurukshetra की जब हम बात करते हैं तो अभी चूंकि धार्मिक नगरी है, धार्मिक नगरी के साथ साथ बहुत सारी संभावनाएं भी हैं, क्योंकि अयोध्या का अगर हम अयोध्या को से कनेक्ट करके देखते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूती मिलती है जब कोई भी बड़ा कोई प्रोजेक्ट या कोई बड़ी घटना किसी भी जगह पर उसके साक्षी हम बनते हैं। अब Kurukshetra में आप किस तरह की संभावनाएं देख रहे हैं अपने इस प्रोजेक्ट को लेकर, क्योंकि अभी केवल शुरुआत है, शुरुआत के साथ साथ कैसा आपका विजन है आगे का?
देखिए, सरकार ने शुरुआत की है, उसके बाद जो नए लोग यहाँ पे आएंगे, इंडस्ट्री डेवलपमेंट होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा, उसके बाद लोगों को रहने के लिए जगह तो चाहिए।
हम्म।
तो उसको देखते हुए यही हमारा विज़न है कि जितने बिल्डर ऑलरेडी यहाँ पे काम कर रहे हैं उससे हम कुछ बेहतर करें, कुछ बेहतर सुविधाएं दें, कुछ बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर दें, कुछ बेहतर डेवलपमेंट दें।
हम्म। हम्म। पवन जी, जितने भी बिल्डर्स आते हैं, नए अपने प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, बहुत सारे लोक लुभावन वायदे शुरुआत में होते हैं और बाद में हम देखते हैं कि तीन तीन दिन तक बिजली नहीं आती है, लोग हड़ताल करते हैं, वहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें लोगों को आड़े आती हैं। तो आप कह रहे हैं कि आप कुछ अलग Kurukshetra की जनता को देंगे, क्या वो अलग होगा? क्योंकि वायदों के साथ सभी उतरते हैं।
देखिए, ऐसा है, पहले बिल्डर अपनी मनमानी कर लेता था।
हम्म।
अब जब से रेरा बिल्डर के ऊपर आया है तो रेरा के जो नॉर्म्स हैं उनको ना बिल्डर क्रॉस कर सकता है, जो कहता है वो करता है और हम जो कह रहे हैं उससे बेहतर करेंगे।
हम्म। हम्म।
बस यही हम कहना चाहते हैं।
बिल्कुल, अब ये एक अच्छी सोच है आपकी कि आप, क्योंकि जब हम रामराज की भी बात करते हैं तो सच्चाई और ईमानदारी की भी साथ-साथ बात होती है, तो आप जैसे लोग जब इस तरह के प्रोजेक्ट लेकर आते हैं तो निश्चित तौर पर आपसे भी उम्मीद है कि आप ईमानदारी के साथ उस चीज़ को करेंगे। रियल एस्टेट, हाँ,
हंड्रेड परसेंट ईमानदारी के साथ करेंगे, जैसा कह रहे हैं उससे बेहतर करके दिखाएंगे।
रियल एस्टेट के बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी है, उसके लिए आप किस तरह से काम कर रहे हैं? आपका प्रोजेक्ट जो है वो घर-घर तक पहुंचे, कैसे लोगों तक उसकी जानकारी जाए, उस लिहाज से किस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं?
उस लिहाज से सबसे पहला कदम तो आपके साथ ही है, जहां हम बैठे हैं ये सब पूरा हरियाणा देख रहा है इसको।
हम्म।
इसके बाद हम जैसे और इसके लिए लोगों तक पहुंचाने का जो भी कार्यक्रम होगा वो करेंगे बेहतर से बेहतर, ताकि लोग वहां पर आ सकें।
हम्म। ये जो विज़न आपका शुरू हुआ कोहिनूर के नाम से, कोहिनूर सिटी के नाम से, जब कोई भी प्रोजेक्ट नए अपने शुरुआती दौर में होता है तो बहुत सारे चैलेंजेस भी होते हैं। आप लोगों को यहाँ किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ा पवन जी?
देखिए, ऐसा कोई चुनौतियों का सामना हमें नहीं करना पड़ा।
हम्म, हम्म।
ज़मीन खरीदो, ज़मीन खरीद के लाइसेंस सरकार देती है, उसके बाद
उसमें भी बहुत सारा फर्जीवाड़ा आजकल हम देखते हैं, बहुत धोखाधड़ी होती है और बहुत एटलास चीज़ें सामने आती हैं।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब चीज़ ऑनलाइन है।
हम्म।
आप बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी है इस टाइम, आप कुछ भी देखना चाहो सब ऑनलाइन देख सकते हो।
हम्म, हम्म।
अगर मुझे कोई लाइसेंस मिला है तो वो भी आप ऑनलाइन देख सकते हो, अगर कोई रेरा लिया है वो भी आप ऑनलाइन देख सकते हो। हर चीज़ को गवर्नमेंट ने जो है वो क्रिस्टल क्लियर कर दिया है। इस करके जो प्लॉट बायर है उसको सोचने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म। अभी आपने Kurukshetra का जिक्र किया, आप Kurukshetra में अपने इस प्रोजेक्ट को शुरू कर रहे हैं, उसके साथ साथ आगे का क्या विजन है? क्या दूसरी सिटीज में भी आप जाएंगे या फिर अभी बेस Kurukshetra ही रहेगा?
नहीं, अभी हम अभी हम बेस Kurukshetra ही रखेंगे और Kurukshetra में ही और तीन चार प्रोजेक्ट लाने की सोच रहे हैं।
हम्म, किस तरह के प्रोजेक्ट होंगे?
रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट
हम्म। कोहिनूर के ही बेस पे होंगे या फिर कुछ इसी नाम से होंगे?
कोहिनूर के बेस पे होंगे, हम कोहिनूर के इसी नाम से होंगे, इसी को एक्सपेंड करेंगे।
इसी को एक्सपेंड करना है आपने आगे। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आप अपने प्रोजेक्ट को इस तरीके से देख रहे हैं, एक नया लोगों के लिए भी अनुभव नया होगा, क्योंकि Kurukshetra में अभी एक कमी नज़र आती है इस तरह की रेजिडेंशियल सोसाइटीज़ में देखती हूँ कि बहुत ही कम है अभी, और कम के साथ साथ सुविधाएं भी थोड़ी सी उस लिहाज से भी कम हैं।
नहीं, ऐसा नहीं आप कह सकते। Kurukshetra में बहुत बिल्डर्स आ चुके हैं और Kurukshetra आ चुके हैं।
आ चुके हैं अभी, डेवलप होना थोड़ा सा मुझे लगता है अब इसमें थोड़ा समय लगेगा, आपको नहीं लगता?
नहीं, ऐसा नहीं है। अब जैसे कुछ सिटीज़ हैं यहाँ पे जो पूरी रूप अच्छी तरह से डेवलप हो चुकी हैं, लोग वहाँ पे रह रहे हैं और कुछ नई नामी बिल्डर भी यहाँ पे आ रहे हैं। तो सबका विज़न जो है मुझे लगता है ये कृष्ण नगरी की तरफ हो रहा है।
हम्म, सबका विज़न एक तरफ हो रहा है, लेकिन कोई एक विज़न जब खास होता है तो वो ज़्यादा एक अपनी छाप छोड़ता है, और कोहिनूर भी शायद इसी दिशा में काम कर रहा है कि आप थोड़ा डिफरेंट करने की कोशिश करेंगे।
जी बिल्कुल इसी दिशा में।
क्या वो डिफरेंट इंस्टिंक्ट होगा, क्या एक्स फैक्टर होगा, आप थोड़ा सा विस्तार से अगर दर्शकों को बता पाएं, क्योंकि बहुत सारे दर्शक आपको सुन रहे हैं, आपके प्रोजेक्ट के बारे में जानना चाहते हैं। पवन जी।
देखिए, ऐसा है जैसे आपने अभी रामराज की बात किया, एक सोसाइटी, एक मिलन आपस में एक दूसरे का हो सके। जब एक गेटेड सोसाइटी हम बनाते हैं तो उसमें लोग बाहर भी निकलते हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस चीज़ को लेके, हालांकि सभी बिल्डर ऐसा करते हैं, मैं कुछ अलग नहीं कर रहा, सब, सभी लोग ऐसा करते हैं, पर उसी सोच को लेके ना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम बेहतर करेंगे बस।
हम्म। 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 इंफ्रास्ट्रक्चर में किस तरह से, क्योंकि बहुत सारी कमियां देखते हैं हम जब कोई नई सोसाइटी बनती है तो उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके बहुत सारी चूक बाद में निकलकर सामने आती है, कैसा सामान उसमें इस्तेमाल किया गया है, क-, कई बार घटिया सामग्री इस्तेमाल होती है और बाद में लोग परेशान होते हैं।
बस यही मैं आपसे कहना चाह रहा था कि जो सामग्री है वो बहुत ही बढ़िया, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर जितना हम अंदर लगाएंगे वो बहुत ही बेहतरीन लगाएंगे, उसमें किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे।
हम्म। अच्छी बात है ये बहुत, क्योंकि लोग जो अभी सुन रहे हैं वो निश्चित तौर पर आपके प्रोजेक्ट पर भरोसा जता सकते हैं। अ, ये बहुत सारे सवाल होते हैं लोगों के जहन में जब वो कोई नई जगह पर इन्वेस्ट करते हैं, अपना घर खरीदने की कोशिश करते हैं। सालों से जमा पूंजी होती है लोगों की और वो एक जगह पर इन्वेस्ट करते हैं अपने सपनों का आशियाना पाने के लिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उनको जो वायदे किए जाते हैं उन वायदों पर खरा उतरें वो बिल्डर्स। आप जब ये प्रोजेक्ट आपने स्टार्ट किया था तो किस तरह की सोच आपके दिमाग में थी? क्या सोचा था कि इसको इस तरीके से एक्सपेंड करेंगे या फिर Kurukshetra में ही रखेंगे अभी?
नहीं, हम रहना Kurukshetra में जाते हैं, बाकी देखते हैं जैसे माहौल होगा, जिस हिसाब से अगर बाहर कुछ लगेगा हमें जाने का तो हम बाहर भी जाएंगे। ऐसा नहीं कि Kurukshetra में अभी हमने अपनी स्टार्ट की है, अपने इस सफ़र को शुरुआत की है, अब ये सफ़र आगे कितना आगे चलता है ये तो वक्त बताएगा।
हम्म। नहीं, बहुत अच्छी बात है और आपको हम सफ़र के लिए शुभकामनाएं भी देते हैं कि आप जिस तरह से, जिस ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ आगे बढ़ रहे हैं, वो आगे भी लोगों तक पहुंचे। अगर हम, अ, आपके प्रोजेक्ट की बात करते हैं, अ, पवन जी, तो ये जो, अ, कोहिनूर आपने इसको नाम दिया, कोहिनूर के नाम से बहुत सारे प्रोजेक्ट ऑलरेडी भी चल रहे हैं, मैं देख रही हूँ। आपका कोहिनूर किस, क्या सोच थी आपके दिमाग में कि मुझे इस तरह का नाम रख?
देखिए, कोहिनूर एक फेमस डायमंड है, तो हम अपने प्रोजेक्ट को भी इसी तरह से ही निकाल के लेके आएंगे कि वो कोहिनूर ही लगे।
हम्म। हम्म।
और कोहिनूर मेरी एक भतीजी का नाम है तो हमने उसके नाम से रखा है।
Okay, that's lovely. तो ये चीज़ें होती हैं क्योंकि एक सोच होती है दिमाग में जब कोई नया प्रोजेक्ट आना होता है। अ, Kurukshetra में आपका पायलट प्रोजेक्ट है, अ, पवन जी, क्योंकि जब कोई नई चीज़ होती है तो लोगों के दिमाग तक जाने के लिए उसको थोड़ा सा मशक्क़त करनी पड़ती है, थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है, क्योंकि लोग बहुत आसानी से भरोसा नहीं कर पाते हैं।
जी।
तो आप चूंकि अपना ये प्रोजेक्ट अब आगे लेके चल रहे हैं तो उसकी दिशा में किस तरह से आपको लग रहा है कि घर घर तक पहुँचे, कैसे पहुँचे, इसके लिहाज से किस तरह के कदम आप उठा रहे हैं?
देखिए, जैसा हम मौके पे काम करेंगे, वो काम की जो एडवर्टीजमेंट है वो ऑटोमेटिकली सब घर घर तक पहुंच जाती है।
हम्म।
तो अभी हमारे काम की शुरुआत हुई है, अगले छः से आठ महीने में जब हम इसको पूरा कंप्लीट कर देंगे तो लोगों तक अपने आप ही मैसेज पहुंच जाएगा कि हाँ वहाँ पे जो डेवलपमेंट हुई है बहुत बढ़िया हुई है।
हम्म।
तो इस तरह से ये
इस तरह के जब प्रोजेक्ट आते हैं तो एक कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत होती है गवर्नमेंट की तरफ से भी या फिर हम कहें कि एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी जब आपका काम चालू होता है तो किस तरह का आपका अनुभव रहा इस लिहाज से भी मैं जानना चाहूँगी, if you have some kind of expectations from government.
जी कोऑर्डिनेशन बहुत बढ़िया, Government की तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से पूरा साथ मिलता है। गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना चाहती है तो वो बिल्डर का साथ देती है, क्योंकि बिल्डर के बिना गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे बढ़ाएगी।
हम्म। हम्म।
तो बिल्डर के लिए फ्रेंडली है गवर्नमेंट, बिल्डर का पूरा साथ देती है, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं।
ओके। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया पवन जी, आप हमारे साथ जुड़े और तमाम सवालों का आपने जवाब दिया। और जिस तरह से आपका नाम है कोहिनूर, आपके प्रोजेक्ट का, हम चाहते हैं कि वो कोहिनूर की तरह हमेशा चमकता रहे और लोगों को भी उसकी पूरी तरह से जानकारी हो और वो एक जो सपनों का आशियाना ढूंढ रहे हैं वो कोहिनूर में उन्हें मिले।
जी thank you very much,
बहुत सारी शुभकामनाएं आपको, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
thank you very much, thank you.